नमस्कार, Bhu Mantra के इस प्रोग्राम में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज सबसे पहले एक छोटा सा गीत, उस मोर से शुरू करें फिर ये जिंदगी, हर शय जहां हसीन थे, हम तुम थे अजनबी, उस मोर से शुरू करें फिर ये जिंदगी। शायद ये वक्त हमसे कोई चाल चल गया, रिश्ता वफा का और ही रंगों में ढल गया, अश्कों की चांदनी से थी बेहतर वो धूप ही, उस मोर से शुरू करें फिर ये जिंदगी। आप सभी ये पूछ रहे होंगे कि ये गीत क्यों। आज हमारा विषय है जो डिप्रेशन है, अवसाद है, उसमें योग और व्यायाम की भूमिका। यह गीत इसलिए भी कि आज की दौड़ती भागती जिंदगी में हम सबसे ज़्यादा डिप्रेस्ड हैं। उसमें योग और क्या व्यायाम की भूमिका होगी उसको मैं आगे बताऊंगा, लेकिन मैं एक छोटा सा डाटा दे दूं कि हम जिस देश में रह रहे हैं, जो महान देश हमारा भारतवर्ष है, इसमें लगभग 6.5% लोग, यानी कि हर 200 में 13 व्यक्ति अवसाद से ग्रसित है, डिप्रेशन से ग्रस्त है। दुख की बात यह है कि पूरे विश्व में यह सबसे ज़्यादा है। तो इसको, इससे हम निपटे कैसे? हम अपनी ज़िंदगी में जब तक कुछ बदलाव नहीं लाएंगे, जब तक कुछ सुधार नहीं लाएंगे, आज की दौड़ती भागती ज़िंदगी में यह अवसाद धीरे धीरे बढ़ता चला जाएगा। आपको मैं बता दूं कि विश्व स्वास्थ्य संगठन ये कहता है कि पूरे विश्व में लगभग 300 मिलियन लोग जो हैं अवसाद यानी डिप्रेशन से ग्रस्त हैं और यह दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। भारत के अलावा चीन, अमेरिका और इंडोनेशिया ऐसे देश हैं जहां पर कि लोग काफ़ी ज़्यादा अवसाद से ग्रस्त हैं, परेशान हैं, मानसिक रूप से परेशान हैं और यह परेशानी उन्हें कहीं ना कहीं आत्महत्या की तरफ, सुसाइड की तरफ ले जाता है। तो यह एक बहुत बड़ी समस्या है। आप खुद सोचिए कि करीब 200 लोगों में अगर 13 व्यक्ति किसी देश में यानी भारत में अगर अवसाद से ग्रस्त हों तो उस देश की इकोनॉमी पर क्या असर पड़ेगा, उसके जीडीपी पर क्या असर पड़ेगा, उसकी पारिवारिक, सामाजिक, आर्थिक स्थिति पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो मेरा कहने का अर्थ है कि ये चीज़ें लगातार बढ़ती जा रही हैं, इसलिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है कि हम अपने जीवन में अवसाद को कैसे कम करें, डिप्रेशन को कैसे कम करें, तनाव को कैसे कम करें। सबसे पहले मैं बताऊं कि डिप्रेशन क्या है। डिप्रेशन एक तरह की मनस्थिति है और यह स्थिति जो है इसमें आपको नींद नहीं आती है, आपको आप भूलने लगते हैं, आपकी एकाग्रता कम हो जाती है, आपको लगता है कि मेरा जीवन बोझ बनता जा रहा है, आपको कई बार लगातार अपने आप को चोटिल करने या कोई हानि पहुंचाने की स्थिति में आप आ जाते हैं। इसके अलावा आप समाज में घुलना मिलना वो वह कम कर देते हैं। कहने का अर्थ है कि आपकी जो एक्टिविटीज़ हैं वो बहुत ही घट जाती हैं, अपने आप आपका वजन बढ़ने लगता है, आप समाज में अलग थलग पड़ने लगते हैं, आपको लगता है कि जीवन बोझ बनता जा रहा है। तो यह एक बहुत बड़ी समस्या है और इसके कई प्रकार हैं, जैसे बाइपोलर डिसऑर्डर्स होते हैं जिसमें मूड स्विंग की स्थिति होती है, ऊर्जा की कमी होती है, इसके अलावा एक्टिविटी लेवल जो है कम हो जाता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिससे आप जान सकते हैं कि इसके लक्षण क्या-क्या हैं। जैसे डिप्रेशन है तो आपको नींद नहीं आएगी, आपकी एकाग्रता की कमी होगी, खुद को हानि पहुंचाने की, की आपको लगेगा कि मैं खुद को हानि पहुंचाऊं, आप खुद जो है वो समाज में घुल मिल नहीं पाएंगे, आप में एकाग्रता की कमी हो जाएगी, आपके चलने का तरीका बदल जाएगा, आपके बोलने का तरीका बदल जाएगा। तो ये सारे कुछ आरंभिक लक्षण हैं जिससे आप पहचान सकते हैं कि हमारे घर में या समाज में कुछ लोग डिप्रेशन के शिकार हैं। ऐसा नहीं कि ये चीज़ें सिर्फ डिप्रेशन में ही होती हैं, कई बार अन्य बीमारी भी होती है, इसलिए उसका प्रॉपर डायग्नोसिस बहुत ही ज़रूरी है। अब आइए कि इसके इलाज पर। देखिए, आज के समय में इलाज में एलोपैथी बहुत ही महत्वपूर्ण है, इससे कोई दो राय नहीं है, लेकिन हम बचाव और इलाज दोनों पर इन विषयों पर बात करेंगे तो इसमें एलोपैथिक, आयुर्वेदिक, योग, व्यायाम, इन सब चीज़ों पर चर्चा होनी चाहिए। सबसे पहले है कि हम योग की तरफ आएं कि भाई इसको हम बचाव कैसे करें। हमारा योग कहता है कि हमारा जो शरीर है, हम जो हम हम तीन प्रकार के, हमारी जो स्थिति होती है तीन प्रकार की होती है, राजसिक शरीर, सात्विक शरीर और तामसिक शरीर। जो राजसिक जो मनस्थिति होती है उसमें तनाव सबसे ज्यादा होता है, तामसिक में उससे कम और सात्विक में सबसे कम। तो जितना हम अपने शरीर को तामसिक रूप में रखेंगे, राजसिक रूप में रखेंगे, उतने ही ज्यादा हम तनाव अपने आप को लाएंगे, तनाव को पालेंगे। तो जितना हम तनाव कम करेंगे उसके लिए आपको तामसिक और राजसिक जो स्थिति है, मनस्थिति है, उससे दूर हटते हुए हमें सात्विक प्रवृत्ति की तरफ जाना होगा, तभी हम आप, हम इससे बचाव कर सकते हैं, इससे निवृत्त हो सकते हैं। तो हमें यह प्रयास करना चाहिए कि हमारी जो स्थिति है, हमारा जो मानसिक स्थिति है, वह राजिक रासिक ना हो। रासिक का सबसे पहले अर्थ क्या है? रासिक का अर्थ है कि हम चाहेंगे कि हमारे साथ बहुत सारे लोग जुड़े रहें, हम मांस मदिरा का मदिरा का सेवन ज़्यादा करें, वैसे कार्य में खुद को इन्वॉल्व करें जो एक समाज में एक्सेप्टेड नहीं है। हमारी प्रवृत्ति जो अपराधी तत्व की प्रवृत्ति बन जाती है, मनस्थिति बन जाती है, और उसमें फिर तनाव बहुत ज़्यादा आता है। आपके मन में ईर्ष्या, लोभ, ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा होती हैं और यह कहीं ना कहीं हमारे शरीर में तनाव को जन्म देता है और यह तनाव ही जो बाद में अवसाद का रूप ले लेता है। तामसिक भी लगभग उसी तरह की चीज़ें हैं, लेकिन सात्विक में हम जो हमारा पूरा देश, आप जानते हैं कि पूरा हमारे देश में, पूरे विश्व में कहिए कि सात प्रमुख धर्म हैं। इन सात प्रमुख धर्मों में कम से कम चार धर्म, जिसमें हिंदुज्म है, सिखिज्म है, जैनिज्म है, इन सब का उद्भव जो है भारत जैसे देश में हुआ। तो कहने का अर्थ है कि हमारा देश ही एक तरह का सात्विक प्रवृत्ति का देश रहा है, इसलिए यहाँ अवसाद की संख्या पहले कम रही, डिप्रेशन की संख्या या उनके उससे जो संबंधित लोग हैं उनकी संख्या बहुत ही कम रही है। लेकिन आज की जो भाग दौड़ की ज़िंदगी है, इसमें लोगों की ऐसे की संख्या काफ़ी ज़्यादा बढ़ती जा रही है। इसलिए इसलिए कहीं ना कहीं हमें जो भारतीय मूल दर्शन है उधर लौटने की हमें चेष्टा करनी चाहिए, जिससे इसका बचाव हो सके। दूसरी बात है डिप्रेशन डिप्रेशन से बचाव का है कि हम डिप्रेशन से बचना हो तो हम बच्चे हो जाएं। कहने का अर्थ है कि हम अपने स्वभाव में वह रूखापन, वह कड़ापन सबको कम से कम करें, ताकि हम बच्चों की तरह हंसें, बच्चों की तरह खिलखिलाएं, बच्चों की तरह काम करें, तभी अपने जो इस भारतीय भागती जो दौड़ती जो ज़िंदगी है इसमें हम तनाव को कम कर सकते हैं, अवसाद को कम कर सकते हैं। इसीलिए योग में एक <coughs> बहुत ही महत्वपूर्ण आसन है जिसको कहा जाता है बालासन या शशकासन, जिसकी मैं आगे चर्चा करूंगा, तो वह भी एक बचाव का बहुत ही महत्वपूर्ण तरीका है। अगली जो अगला जो बिंदु है कि भाई इससे हम कैसे बचें डिप्रेशन से, तो हम दोस्तों के बीच जाएं, लेकिन ध्यान रहे हम उन दोस्तों के बीच जाएं जो सकारात्मक सोचते हों, जो हमारी टांग नहीं खिंचाई करते हों, बल्कि हमें हौसला अफजाई करते हों, हमें हर समय सपोर्ट करते हो, मेंटल सपोर्ट भी करते हो, इकोनॉमिक सपोर्ट भी करते हो, पढ़ाई लिखाई में सपोर्ट करते हो। तो हम उन दोस्तों के बीच जाएं, विशेष रूप से जो युवा वर्ग इसको देख रहे हैं या बाद में देखेंगे इस प्रोग्राम को, तो उन्हें जानना चाहिए कि हमें नकारात्मक प्रवृत्ति के लोगों से बचना चाहिए। हम सकारात्मक प्रवृत्ति के जो दोस्त हैं, परिवार के सदस्य हैं, उनके बीच रहें, ताकि हम जो है पॉजिटिव काम कर सकें, बेहतर काम से कर सकें। एक और महत्वपूर्ण बिंदु है जिसमें बचाव का है डिप्रेशन से, कि हम अपनी हॉबी को समय दें। कई लोगों की हॉबी होती है गार्डनिंग की होती है, कई लोग किताबें पढ़ने का शौक होता है, कई लोग मार्केटिंग का शौक होता है, घूमने का होता है। तो हम समय को निकाल कर कुछ समय निकालें, कहीं घूमें टहलें, अपनी जो नियमित दिनचर्या है उससे दूर हों, अपनी जो स्थिति है, अपनी जो बातें हैं, मन की बातें हैं, उसको भी बीच बीच में शेयर करें, हॉबी को अपना यूज़ करें, ताकि हम रिलैक्स हो, हमारा जो हमारी जो मांसपेशियां हैं वो रिलैक्स हो जाएं। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान देनी होंगी बचाव में। एक और महत्वपूर्ण बिंदु है जिसमें हमें सामाजिक बनना होगा। सामाजिक बनने का अर्थ है कि हम अपने आप को विड्रॉ नहीं करें, कोई शादी फंक्शंस हो या इस तरह के सामाजिक कार्यक्रम हो उसमें ज़रूर जाएं, लोगों के बीच जाएं, <coughs> माफ़ करेंगे, और अपनी जो अपने जो तनाव का लेवल है उसको कम करें, तभी हम जो है आगे काम कर सकते हैं, आगे इस तनाव से मुक्ति पा सकते हैं। कुछ चीज़ें जो है वह इस पर ध्यान रखने की ज़रूरत है कि जैसे हम कौन कौन से योगासन करें। उसके पहले मैं थोड़ा सा कुछ चीज़ें बता देना चाहता हूँ कि जैसे कई तरह के योगासन हम करते हैं, जैसे सिंपल है पवन मुक्तासन सीरीज के बहुत सारे आसन हैं जिसमें 16 आसन होते हैं। किसी अच्छे योग विशेषज्ञ से मिलकर आप इसे सीख सकते हैं। उस तरह के आसन को करें जिससे बचाव भी होगा और इलाज में भी सुविधा होगी। दूसरा जो है जैसे ताड़ासन है, तलित चाल ताड़ासन है। मैं सभी से निवेदन करूंगा कि आप कुछ प्रश्न भी नीचे करते जाएं। मैं जो भी दर्शक देख रहे हैं, श्रोता देख रहे हैं, तो प्रश्न भी करें ताकि मैं इन विषयों पर आपकी जो शंकाएं उसको दूर कर सकूं और कुछ लिख सकूं। तो जी, मैं चर्चा कर रहा था पवन मुक्त आसन, जिसमें 16 आसन होते हैं, जिसमें मुष्टिका बंधन के आसन होते हैं, केवनी नमन होता है, फिर गर्दन के ग्रीवासन होते हैं, साइड में होते हैं, सारे 16 होते हैं। इसको करके दिखाना पड़ता है, ये इसको किया जाना चाहिए, तभी हम ज़्यादा इससे लाभ ले सकते हैं, वो जरूर करना चाहिए। इसके अलावा ताड़ासन है, चलित ताड़ासन है, शशांक भुजंगासन है, उत्तान पादासन है, <coughs> उसके अलावा उष्ट्रासन है, विपरीत करनी मुद्रा है, नौकासन है। ये सारे ऐसे आसन हैं जिनको करने से डिप्रेशन और तनाव न केवल कम होता है या उससे बचाव होता है, बल्कि इलाज में भी फायदा होता है। अमेरिका में एक स्टडी की गई जिसमें पाया गया कि अगर योग का एक सेशन अगर 25 से 30 मिनट का किया जाता है तो ब्रेन में एक न्यूरोट्रांसमीटर होता है जिसको कहते हैं गामा गाबा गामा एमाइनोब्यूटारिक एसिड, वह जो है उसका सेक्रीशन 27 परसेंट बढ़ जाता है और इससे जो है दवाई जो लेते हैं वह कम हो जाती है। आ, कई अन्य न्यूरोट्रांसमीटर होते हैं, जैसे बीडीएनएफ है, वह भी जो है योग करने से, व्यायाम करने से बेहतर होता है, इससे तनाव हमारा कम होता है, हम अपने आप को खुश महसूस करते हैं, बेहतर महसूस महसूस करते हैं। तो ये ऐसे कई चीज़ें हैं जिनको हमें करनी चाहिए। और जैसे कि मैंने पहले कहा कि कई आसन करने चाहिए, तो ये आसन जो है करने की चीज़ें होती हैं, सिर्फ मैं कह दूंगा आप करेंगे नहीं, इसमें थोड़ा समय लगता है। यह समय जो है आपको आधे घंटे प्रतिदिन लगभग करने चाहिए और इसमें जो फायदे होते हैं वो लगभग एक से तीन महीने के बाद दिखते हैं। तो योगासन जब भी करें तो ये यह न समझे कि तुरंत हमें कुछ फ़ायदा हो, जरूर कुछ फ़ायदा हो सकता है, लेकिन लंबे समय तक करने में भी आपकी दवाइयाँ भी छूट सकती हैं, आप स्वयं को बेहतर ही महसूस कर सकते हैं और आपका जो तनाव और अवसाद है वह काफ़ी कम हो जाएगा। यह ये सारी चीज़ें मैं इसलिए बता रहा हूँ कि आज की दौड़ती भागती ज़िंदगी में हम अपने आप को शरीर पर ध्यान नहीं देते। आपके शरीर में बहुत सारे टेंशन होते हैं, स्ट्रेस लेवल बहुत बढ़ता रहता है, जिसमें कॉर्टिसोल बढ़ता है और इसके कारण जो हम हमारी जो दिनचर्या वो ख़राब हो जाती है। इन जो स्ट्रेस लेवल बढ़ता है, कॉर्टिसोल बढ़ता है, इसके कारण हमें डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर, यहाँ तक कि आत्महत्या करने की प्रवृत्ति भी बढ़ जाती है। तो इन बिंदुओं पर बहुत ही ध्यान रखना चाहिए। आ, कुछ <clears throat> बिंदु मैं और और बताना चाहूँगा कि जैसे हम ऑफिस में बैठे हैं और हमें बहुत सारा तनाव हो रहा है, तो हम इंस्टेंट रिलीफ कैसे करें। तो अभी मैंने चर्चा की कि योग से जो बचाव है वह कैसे हो सकता है, हम योग करते हैं तो हमें कैसे इनसे फ़ायदा होता है, योग करने से हमें कैसे इलाज में सुविधा होती है। लेकिन अगर हम ऑफिस में बैठे हैं, आज की दौड़ती भागती ज़िंदगी जैसे दिल्ली जैसे शहर, मुंबई जैसे शहर हो या पटना जैसे शहर हो, जो धीरे धीरे मेट्रो की तरफ बढ़ते जा रहे हैं, पॉल्यूशन लेवल बहुत ज़्यादा है, स्ट्रेस लेवल बहुत ज़्यादा है, तो हम क्या करें जिससे कि तुरंत हमारा तनाव कम हो। सबसे पहले तो कहूँ मैं कहूँगा कि गहरी गहरी आप सांस लें। कितनी बार? ग्यारह बार। ग्यारह बार खूब गहरी सांस लें, एक थोड़ा सा एकांत में या ऑफिस में भी कर सकते हैं। ग्यारह बार सांस लेने के बाद आप जो है पांच बार ओम का उच्चारण करें। मैं थोड़ा सा करके दिखाता हूँ। जैसे मैं बैठा हूँ तो गहरी में सांस लूंगा।
ये मैं पर्स लिप ब्रीदिंग कर रहा हूं, जैसे ओठ को बना करके देखिए मैं सांस खींच रहा हूं। इस तरह पे ग्यारह बार करें। इसके बाद इन दोनों उंगलियों को ऐसे कान के बीच में डाल दें, और मैं अभी आंख खोल के कर रहा हूं, लेकिन आपकी चश्मा घड़ी सब उतार दें, और जैसे मैं पांच बार कर रहा हूं। ओ इसको करने के बाद दोनों हथेली को ऐसे ऐसे रगड़ें। घड़ी चश्मा ऐसे निकाल देना चाहिए, लेकिन मैं अभी हटा नहीं पाया, लेकिन अब मैं आपको बता दे रहा हूं। इसको आंखों के नीचे रखें तीन बार, अंतिम बार ही आंखें खोलेंगे, यानी तीसरी बार ही आंख को खोलेंगे। और धीरे से आंखों को आप धीरे से खोलें। इससे आपको काफी लाभ होगा। जब भी आपको तनाव हो इस तरह, अगर ऑफिस आवर्स में हो या ऐसा लगे कि कोई ऐसी समस्या आ गई जिसका मैं समाधान नहीं कर पा रहा हूं, तो ग्यारह बार आप गहरी गहरी सांस लें और पांच बार आप ओम का उच्चारण करें, आप बहुत रिलैक्स महसूस होंगे। आखिर ये काम कैसे करता है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। ये काम करता है कि जैसे इसको करने के बाद आपको जो है आपका ब्लड प्रेशर जो है कम जाएगा। मैंने खुद कई मरीजों को देखा है कि जब हम लोग इस तरह का कुछ प्राणायाम कराते हैं, कुछ आसन कराते हैं, तो उनका जो हाई ब्लड प्रेशर था वो तुरंत इमीडिएटली पाँच से दस मिनट के अंदर जो है, जैसे योगासन करने के पहले, व्यायाम करने के पहले, जैसे ही आप मैं बीपी लेता हूँ और करीब पाँच से दस मिनट के बाद योगासन करने के बाद मैं करता हूँ, तो पेशेंट का बीपी कम हो जाता है। आज ही एक पेशेंट का जिनका बीपी 150 बाय हंड्रेड के राउंड था, इसको तुरंत किया उन्होंने करीब दस मिनट लगभग, इससे ऐसा कुछ आसन की और ये डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइजेज की, और उनका जो बीपी है 130 बाय एटी हो गया, यानी कि ऊपर वाला करीब बीस पॉइंट और नीचे वाला भी बीस पॉइंट घट गया। तो ये सारी चीजें जिसको प्रैक्टिकल करने की जरूरत है, इसको बहुत ज्यादा थ्योरेटिकल करने की जरूरत नहीं है। एक और महत्वपूर्ण बात है, अगर आप इंस्टेंट रिलीफ चाहते हैं तनाव से तो यौगिक श्वसन करें। What is this, what is this यौगिक श्वसन? यौगिक श्वसन वह है कि जिसमें हम लेटते हैं, पूरा पीठ के बल लेट गए, हाँ, शवासन जिसको कहते हैं योग में, आप जानते होंगे शवासन, अगर नहीं है तो समझ लें कि हम पीठ के बल लेट जाते हैं। पीठ के बल लेटने के बाद आपका दोनों पैर जो है उसके बीच एक से डेढ़ फुट की दूरी होती है, हथेलियां आसमान की तरफ रहेंगी ऐसे दोनों साइड में, और हम अपना पूरा ध्यान, आंखें सहज रूप से बंद रहती हैं, <coughs> माफ करेंगे, हाथ हाथ हमारी हथेलियां जो हैं सहज रूप से खुली रहती हैं, आंखें सहज रूप से बंद रहती हैं और धीरे धीरे हम बाहर की दुनिया को छोड़ देते हैं, बिल्कुल अपने जो श्वास और प्रश्वास है इस पर ध्यान रखते हैं। मतलब मैं श्वास ले रहा हूं, श्वास छोड़ रहा हूं, इस पर ध्यान रखेंगे। हम शुरू करते हैं 25 से, 25 फिर सांस लिया छोड़ा, फिर 24 सांस लिया छोड़ा, 23 सांस लिया छोड़ा, इस तरह से शून्य तक आते हैं। और इस श्वास की गति को हम जितना धीमा रखेंगे उतना बेहतर होगा। इससे आपको तुरंत जो है स्ट्रेस लेवल डाउन हो जाएगा, आप अपने आप को बेहतर महसूस करेंगे। इसके अलावा कई तरह के जो है हार्मोन्स होते हैं, जैसे इंडोर्फिन, इंडोर्फिन्स होते हैं, वो रिलीज होते हैं, जिससे कि हमारी जो है मनस्थिति काफी बेहतर होती है। तो ये सब एक ऐसे उदाहरण है, ऐसे उपाय हैं जिनसे आप इंस्टेंट रिलीफ भी पा सकते हैं, लॉन्ग रिलीफ भी पा सकते हैं। अगर आप किसी तरह का आसन व्यायाम नहीं कर सकते हैं इमीडिएटली, शवासन में चले जाएं, किसी भी शांत कमरे में चले जाएं, थोड़ी हवा आ रही हो, आ, अगर धूप हो हल्की फुल्की तो बहुत अच्छा, प्रकाश हो तो बहुत अच्छा, लेकिन वहां पर आप लेट जाएं, शवासन में लेट जाएं। शवासन जिसकी चर्चा मैंने पहले की थी, उसमें आप पीठ के बल लेट जाएं, दोनों हथेलियां आसमान की रहेंगी, पैर के बीच की दूरी एक से डेढ़ फुट की रहेगी और आंखें सहज रूप से बंद रहेंगी और धीरे धीरे श्वास प्रश्वास लेकर के आप रिलैक्स हो जाएं। ऐसा अगर पाँच से दस मिनट करते हैं तो तुरंत आपका स्ट्रेस लेवल डाउन हो जाएगा, आपकी बीपी डाउन हो जाएगी, आपकी पल्स लेवल नॉर्मल हो जाएंगे और अपने आप को बहुत ही सहज महसूस करेंगे। उसके बाद जैसे मैंने कहा ग्यारह बाद बैठकर आप सांस ले सकते हैं, ओम का उच्चारण कर सकते हैं, ये कर सकते हैं, इससे आपको काफी लाभ होगा। तो यौगिक श्वसन कर सकते हैं, डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस कर सकते हैं, कुछ प्राणायाम कर सकते हैं। अब कुछ प्राणायाम पर मैं थोड़ा सा बताना चाहूंगा। जैसे हम योग में करते हैं तो जो अष्टांग योग है उसमें <clears throat> बहुत सारे आसन है, प्राणायाम है, अन्य चीजें हैं। तो कहते हैं कि योग में कहते हैं कि स्थिरम सुखम आसनम, जिसमें आप स्थिरता से बैठ सकें वही आसन है। लेकिन अगर हम प्राणायाम की बात करें तो प्राणायाम में आपको कुछ प्राणायाम करने पड़ते हैं। जैसे अगर कपालभाति हम करते हैं या फिर भस्त्रिका करते हैं तो यह हठ योग का भाग होता है, इसको करने से भी काफी लाभ होता है और इससे जो है आपका जो अवसाद है, डिप्रेशन है, कम हो जाएगा। लेकिन अगर आप इंस्टेंट रिलीफ चाहते हैं तो नाड़ी शोधन प्राणायाम भाग एक कैसे करना मैं बता रहा हूं। जैसे दोनों उंगलियां रहेंगी, ये बीच में हम रख दें यहाँ पर, है ना, त्रिनेत्र जिसको कहते हैं, और बाईं नासिका से हम श्वास लेंगे और बाईं नासिका से छोड़ेंगे। ये नाड़ी शोधन प्राणायाम भाग एक है। धीरे धीरे लेना है, धीरे धीरे इसको छोड़ना है। मैं बोल रहा हूं इसलिए अभी उतना अच्छा नहीं हो पा रहा, लेकिन धीरे धीरे मैं लूंगा और धीरे धीरे ही इसको छोड़ूंगा। इसको आप पांच बार करें या दस बार करें। जब इधर से कर लिया फिर आपको उसके बाद फिर दाहिनी नासिका से श्वास लेनी है, फिर दाहिनी नासिका से श्वास को छोड़नी है। जब ये कर लेंगे ऐसा तो ये हुआ एक आवृत्ति का, इससे भी जो है आपको काफी लाभ होगा। तो यह हुआ नाड़ी शोधन प्राणायाम भाग एक। इसके अलावा नाड़ी शोधन प्राणायाम भाग दो होता है, भाग तीन होता है। तीन के बाद हम अंतः कुंभक करना शुरू करते हैं, अंतः कुंभक में फिर उसके बाद बाह्य कुंभक करना शुरू करते हैं। तो ये अलग अलग प्रक्रिया जिसको प्रैक्टिकल करने की जरूरत है, इसको हम 20-25 मिनट के प्रोग्राम में बहुत ज़्यादा आपको नहीं बता सकते, लेकिन इसको करने की जो जब आप करेंगे तभी आपको यह फायदा होगा। तो ये सारे ऐसे उदाहरण हैं जिनसे आप अपने मानसिक तनाव को, अपने अवसाद की स्थिति को कम कर सकते हैं, उसको रोक सकते हैं। दवाई जो आप ले रहे हैं उसकी ज़रूरत काफ़ी कम पड़ सकती है। ये हुआ योग की बातें। इसके अलावा सिंपल जो एक्सरसाइजेज होते हैं, ऐसा कहा जाता है कि walking is one of the best exercise. तो आप नियमित रूप से करीब 25-30 मिनट वॉकिंग करें मॉर्निंग इवनिंग, वो भी बहुत अच्छा है। देखिए पॉल्यूशन का लेवल बहुत ज़्यादा है, लेकिन आप जो है वॉकिंग करें, उससे भी आपके शरीर में इंडोर्फिन्स रिलीज होंगे, उससे भी आपके शरीर में ब्लड प्रेशर जो है कम होगा, आपके पल्स रेट बेहतर हो जाएंगे, आपके हार्ट रेट बेहतर हो जाएंगे, आपका हीमोग्लोबिन लेवल बढ़ेगा और इससे भी तनाव आपका कम होगा। इसके अलावा बहुत सारे जैसे जिम के एक्सरसाइजेज है, ध्यान ये रखना है कि आपके शरीर, आपका जो शरीर है वो क्या जिम के एक्सरसाइज करने लायक है या नहीं। कई बार 60 वर्ष के ऊपर के जो लोग होते हैं वो भारी वजन वाले एक्सरसाइज नहीं करते हैं, लेकिन आपको ध्यान से जैसे चेस्ट पुली है या फिर बेंच प्रेस है, ये सारे एक्सरसाइज आप कर सकते हैं, उससे भी आपका तनाव का लेवल काफ़ी कम होता है। आप तैर सकते हैं, तैरने से भी तनाव का लेवल काफ़ी कम हो सकता है। तो ये सारी ऐसी बातें हैं जिसको हम अपने दैनिक जीवन में करनी चाहिए, तभी हम अपने तनाव को कम कर सकते हैं। इसके अलावा हम अपने आप को सोशल बने, अपने आप को आ, एक साथ जो है ग्रुप में एक्सरसाइज करें, वह भी बहुत पूर्ण, बहुत, बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। तो ग्रुप में एक्सरसाइज करने से भी आपका तनाव लेवल कम होगा और ग्रुप में एक्सरसाइज करने से आप में एक इंथुजियाज्म भी आएगा कि हम किस तरह की एक्सरसाइज कर रहे हैं, हम गलत तो नहीं कर रहे हैं, सही तो नहीं कर रहे हैं। अंत में एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात मैं कहूंगा कि सारे योगासन और एक्सरसाइज जो भी करें उसके पहले आपके ब्लड प्रेशर, आपका पल्स रेट, आपका हार्ट रेट, आपके जो हीमोग्लोबिन लेवल है, शरीर में नमक यानी सोडियम पोटेशियम का जो लेवल है वह भी आपको पता होना चाहिए कि कम ज़्यादा तो नहीं है, उसके कारण भी आपको कमजोरी हो सकती है, इन सब के कारण भी आपका, आपको नींद नहीं आ सकती है। तो ये इन सब चीज़ों का भी आपका एग्जामिन होना चाहिए, मेडिकल डॉक्टर से मिलते रहना चाहिए, तभी आप इस तरह के योगासन आसन करें और फिर आप जो है स्वस्थ रहेंगे। तो इन्हीं बातों के साथ आज का लाइव प्रोग्राम मैं समाप्त कर रहा हूँ, इस, इस आशा के साथ कि फिर मैं अगली बार कुछ नए बिंदु पर आऊँगा और कुछ नई बातों को, नई नई बीमारी को डिस्कस करूंगा, नई बातों पर हम लोग चर्चा करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।